नमस्कार। ये कौन से जानवर हैं? ये हाथी और शेर हैं। अब बताइए कि ये क्या वस्तु है? ये एक किताब है। और ये कौन से जीव हैं? यह नर और मादा मनुष्य हैं। आप इन तीनों उदाहरणों में कैसे पहचान पाए कि तस्वीर किस चीज़ की है? आप ये बता पाए क्योंकि आपको यह अनुमान था कि यह तस्वीरें पूरी कैसी दिखती हैं। हर तस्वीर का कटा हुआ हिस्सा देख के आप ये अनुमान लगा पाए कि बचा हुआ हिस्सा कैसा दिखता होगा और अपने मन में तस्वीर को पूरा कर पाए और बता पाए कि तस्वीर किस चीज़ की है। इन उदाहरणों में आपने सीमित जानकारी से पूरी जानकारी प्राप्त कर ली। इस तरह आप प्रतिरूप को पहचान और समझकर ना दी गई जानकारी को भी पता कर सकते हैं। प्रकृति में भी ऐसे बहुत उदाहरण हैं जो निश्चित प्रतिरूपों का अनुसरण करती हैं। उदाहरण के तौर पे एक सूरजमुखी के फूल की पंखुड़ियाँ, मधुमक्खी के छत्ते में छिद्र या फिर भुट्टे के दाने इत्यादि। इन सब उदाहरणों में आप देख सकते हैं कि फूल की पंखुड़ियाँ, छत्ते में छिद्र और भुट्टे में दाने एक निश्चित प्रतिरूप में नज़र आते हैं और अगर हमको इनका कुछ भाग दिखाया जाए तो हम पूरी तस्वीर का अनुमान लगा सकते हैं। इस पाठ में हम इसी सोच को संख्याओं पे लागू करेंगे। हम देखेंगे कि संख्याओं से बनने वाले प्रतिरूपों का अनुमान लगाना हो तो कैसे लगा सकते हैं। आइए देखते हैं।